तो चलिए शुरू करते हैं। सो, यहाँ पे हम अनबॉक्सिंग नहीं करने वाले, बेसिकली हम यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, जो कि है किससे, homogeneous differential equation के फॉर्म में। ठीक है, जो क्वेश्चन आपको बताएं लखनऊ यूनिवर्सिटी 2008, 10, 14, 17 में आ चुका है। ठीक, अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए इतनी बार आया है और किसी भी एग्जाम में ये क्वेश्चन आ सकता है। सो लास्ट तक बने रहिए, मैं आप लोगों को लास्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें बताता हूँ। हर वीडियो के लास्ट में एक ऐसी ट्रिक या ऐसा ऐसा फंडा बताता हूँ, एक ऐसा जिससे बहुत सारे क्वेश्चन बड़े आराम से सॉल्व हो सकते हैं। ठीक है, सो लास्ट तक बने रहिए। जो हमारे पास इक्वेशन है इसको हम लोग D Y by D x के फॉर्म में लिखते हैं। सबसे पहले D Y by D x के फॉर्म में लिख लिया हमने जब, तो हमने क्या किया, y equals to v x रखा। ठीक, हमें पता है d y by d x equals to v plus x d v by d x आ जाता है। ये कैसे आता है अगर आपको नहीं पता तो जाइए पुराना वाला वीडियो देखिए, ठीक, जिसमें मैंने homogeneous differential equation डिस्कस किया है कॉन्सेप्ट सहित। Okay, so v plus x d y by d x equals to इतना हो गया हमारे पास, तो y equals to v x यहाँ भी रखेंगे ना। सो, कुछ ऐसा हो गया, यहाँ देखिए x square x square common हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। ठीक है, बाहर हो जाएगा तो कुछ ऐसा बनेगा, देखिए यहाँ से भी बाहर आएगा एक्स, यहाँ भी एक्स है और यहाँ भी, ऊपर एक्स कॉमन लिया तो नीचे वाला एक्स ऊपर नीचे कैंसिल हो गया, तो बचा क्या हमारे पास अल्टीमेटली we बचा, वी का फंक्शन बचा। ठीक है, सो ये भी इधर है और ये भी इधर है, दोनों कैंसिल हो जाएंगे आपस में। फाइनली हमारे पास ये बचेगा इतना। ठीक, कहीं फोकस मत करिए, मेरे पेन की निब पे फोकस करिए। फाइनली ये बचेगा। ठीक है, सो डी एक्स उधर ले गए, एक्स उधर ले गए और डी ये वाला जो पार्ट है वी वाला इसको इधर ले आए, तो उसको कुछ ऐसा बचेगा। इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, हमें पता है इसका Integration करेंगे तो आएगा sine sine h inverse v. ठीक है, शायद आप लोग को ये ना पता हो, ये साइन एच इनवर्स वी का फॉर्मूला होता है। ठीक है, Integration करने पे इसको मतलब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यही आ जाएगा। Okay, so is equals to log x d x upon x, इसका Integration करेंगे, वन अपॉन एक्स का Integration लॉग एक्स हो गया, plus log c constant, so log c x यहाँ हो गया और sine h inverse y by x is equals to log c x. ठीक है, वी की जगह हमने क्या रख दिया वापस, वाई बाई एक्स। ठीक है, सो कंफ्यूज मत होइएगा, ये ऐसा ही है। ओके, सो इस वीडियो में आप लोगों को कुछ और क्वेश्चंस देना चाहता हूँ homogeneous equation से रिलेटेड, जो क्वेश्चंस आपकी बहुत हेल्प कर सकते हैं। अगर आप क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे तो आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और हेयर इज़ द क्वेश्चंस, ये क्वेश्चंस आप देख लीजिए। उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ, आप लोगों को बता दूँ इसकी आंसर शीट, इसकी आंसर की, ठीक है, आप लोग आंसर की नोट कर लीजिए। So thank you for watching, this is all about homogeneous differential equation. मैं homogeneous differential equation के और भी वीडियोस बनाऊंगा। ठीक है, ऐसा नहीं कि अगर कोई टफ क्वेश्चन है तो वो मेरे चैनल पड़ा नहीं हुआ है, आप जाके चेक करिए, हर टफ क्वेश्चन का वीडियो इस पर पड़ा हुआ है। ठीक है, और इस पर भी वीडियो आते रहेंगे और Differential Equation सीरीज चल रही है। So stay tuned with us and keep watching and keep subscribing and keep learning. Thank you for watching.